नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है। वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा क्योंकि कहा गया है आधा अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है। आचार्य चाणक्य एक राजनीतिक व्यक्ति होते हुए भी उन्होंने पारिवारिक जीवन के बारे में भी सोचा और सामाजिक जीवन के लिए भी सोचा कि मनुष्य अपने जीवन में क्या करे, कैसे नहीं करे कि उसके जीवन में भी सफलताएं आए और वो अपने जीवन को सुधार कर एक अच्छी जिंदगी जी सके। यही सब सोचकर उन्होंने एक किताब लिखी chanakya niti, जिसमें सभी चीजें उन्होंने लिखी कि जो कि समाज से भी जरूरी है और राज्य के लिए भी जरूरी है। इसलिए उन्होंने कहा कि उन व्यक्तियों का जीवन व्यर्थ है जिन्होंने कभी अपने हाथों से दान ही कभी नहीं किया, कभी अपने कानों से कभी वेद नहीं सुना, कभी अच्छी बातें नहीं सुनी, गुणवान होने के बावजूद भी अच्छी बातों को उन्होंने ध्यान नहीं दिया, अपनी आंखों से सज्जन पुरुषों अर्थात साधु महात्माओं के कभी दर्शन ही नहीं किए, जिन्होंने कभी कोई तीर्थ यात्रा ही भी नहीं की, जो अन्याय से प्राप्त किए हुए धन से अपना भरण पोषण करते हैं तथा घमंड से जिनका सिर हमेशा ऊंचा रहता है, यानी घमंडी लोग। अर्थात दूसरी तरह से यह कहा जाता है कि स्त्रियां अत्यंत दुस्साहसी होती हैं, वे अपनी विषय वासना के लिए कुछ भी कर गुजरती हैं। मदिरा के नशे में डूबा हुआ व्यक्ति विवेकहीन होता है, वह ठीक से कभी कोई कार्य भी नहीं कर पाता है, जब देखो तब वह नशे में झूमता रहता है और उस नशे में वो किसी को भी कुछ भी उल्टा सीधा बोल देता है, यानी कि वो कुछ भी अंट संट बातें बकता रहता है और किसी भी व्यक्ति की कभी भी कोई बेइज्जती वो कर दे उसका कोई भरोसा नहीं है। जिस तरह एक कौवा भक्ष अभक्ष का विचार ना करते हुए कुछ भी खा लेते हैं, ऐसे व्यक्ति जिनमें कभी कोई धैर्य भी नहीं होता है। आचार्य चाणक्य और भी आगे कहते हैं कि उस व्यक्ति का जीवन व्यर्थ ही है जो कौवे की तरह कुछ भी खा पी ले, कैसा भी कर ले और उस व्यक्ति में धैर्य भी ना हो। उनका अभिप्राय यह था। आगे वह यह कहते हैं कि दुस्साहसी स्त्री, नशा करने वाला व्यक्ति, कौवों की तरह भक्ष अभक्ष में अंतर न कर पाने वाला ऐसा व्यक्ति, ऐसे लोग नीच व निंदनीय प्राणियों का जीवन बिल्कुल ही व्यर्थ होता है। समाज के लिए ऐसे व्यक्ति भी ठीक नहीं होते हैं। अतः ऐसे व्यक्तियों के लिए समाज में इज्जत की निगाह से नहीं देखा जाता है। एक तरह से वह सामाजिक तौर से बहिष्कृत ही होते हैं, लोग उनको अच्छी दृष्टि से नहीं देखते हैं। इसलिए इन सभी लोगों को चाहिए कि वो या तो इन आदतों को छोड़ करके अच्छी आदतें अपनाएं, नहीं तो व्यर्थ ही इनका जीवन जीना होता है। अगर ऐसे लोग अपने जीवन में सुधार कर लेंगे तो समाज में इनकी इज्जत बढ़ेगी और समाज में अच्छे से जीने का इनको मौका भी मिलेगा। अगर ये अपने आप को नहीं सुधार पाते हैं तो इन्हें समाज में कोई भी इज्जत नहीं करेगा, ऐसा आचार्य चाणक्य जी का मानना था। आचार्य चाणक्य की यह बात यदि आपको अच्छी लगी हो तो जिनका आप भला चाहते हैं उनको भी यह वीडियो शेयर कर दीजिएगा। आपने वीडियो अंत तक देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।